Hey guys, welcome to ClassesCampus. मैं काजल शर्मा लेकर आ गई हूँ आपके लिए स्पेशल सेशन जिसमें हम करने वाले हैं डिस्कस क्या जो हमारे कल अयोध्या राम मंदिर की नींव रखी गई थी, हम करने वाले हैं उसको डिस्कस। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। जो क्वेश्चन बना है कि हाल ही में अयोध्या राम मंदिर की नींव रखी गई है, इसके निर्माण की अनुमति सर्वोच्च न्यायालय की पाँच सदस्यीय पीठ ने दी थी। इस पीठ के अध्यक्ष कौन थे? तो गाइस इस क्वेश्चन का आंसर होने वाला है जस्टिस रंजन गोगोई जी, जिसके जिस पीठ के अध्यक्ष थे जस्टिस रंजन गोगोई जी, जो थे 2019 में हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो गाइस आपको याद रखना है कि 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने 9 नवंबर को 2019 के 9 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट ने यह वर्डिक्ट, यह निर्णय दिया था कि जो अयोध्या में जो विवादित स्थल है उसको क्या किया जाएगा, वहाँ पर वहाँ पर राम मंदिर का निर्माण किया जाएगा। ठीक है गाइस, राम मंदिर का निर्माण किया जाएगा कहाँ पर, जो हमारा अयोध्या में एक विवादित स्थल है। तो गाइज आपको इससे पहले इसके बैकग्राउंड को जानने से पहले, इसके हिस्टोरिकल इफेक्ट्स को जानने से पहले हमें देख लेना है कि अयोध्या की लोकेशन क्या है। तो गाइज यह है उत्तर प्रदेश, भारत का, जिसमें सबसे ज़्यादा जनसंख्या है भारत की, रह-, निवास करती है। तो गाइज यह है उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश का जो कैपिटल है वो कौन है गाइज, लखनऊ है उत्तर प्रदेश की कैपिटल। और इसी के साथ जो यहाँ पर आप देख लीजिए उत-, अयोध्या की लोकेशन, अयोध्या की लोकेशन है ये यहाँ पर। तो गाइज अयोध्या में क्या है, वह विवादित स्थल है जहाँ पर राम मंदिर का निर्माण होना है और उसकी कल नींव रख दी गई है। तो गाइज अयोध्या, यह अयोध्या की लोकेशन है। और साथ ही आपको याद रखना है क्योंकि अयोध्या है चर्चा में, तो गाइज अयोध्या कौन सी नदी पर स्थित है जो आपके पेपर में पूछा जा सकता है, तो सरयू नदी पर यह स्थित है। अयोध्या कौन सी नदी पर स्थित है, सरयू नदी पर स्थित है। इसी के साथ आपको लखनऊ की भी जान लेना है कि लखनऊ कौन सी नदी पर स्थित है, तो गोमती नदी पर स्थित है। कौन, लखनऊ गोमती नदी पर स्थित है। तो गाइज आपने लोकेशन देख ली है, अब इसके जानते हैं हम ऐतिहासिक पहलुओं को जो कि हमारे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो गाइज शुरू करते हैं कि जो अयोध्या में राम मंदिर है, इसके, इससे पहले यहाँ पर एक मंदिर बनाया गया था। किसके द्वारा, विक्रमादित्य एक राजा हुए थे हम हमारे देश के, तो विक्रमादित्य द्वारा इस एक यहाँ पर अयोध्या में एक मंदिर का क्या किया गया था, स्थापना किया गया था, निर्माण किया गया था विक्रमादित्य के द्वारा। ठीक है गाइस, और फिर बाद में क्या हुआ कि सोलहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में गाइस क्या हुआ, जैसे कि आपको पता है कि यह जो निर्णय है, यह जो विवादित स्थल है, ये पा-, पाँच सौ सालों से बना हुआ है विवादित स्थल। तो गाइस सोलहवीं शताब्दी में क्या हुआ कि जो बाबर था, बाबर था उसका एक सेनापति था जिसका नाम था मीर बाकी। मीर बाकी बाबर का एक सेनापति था जिसने क्या किया कि जो राम मंदिर है उसको तोड़कर यहाँ पर एक मस्जिद की, मस्जिद का निर्माण कर दिया। मंद-, मीर बाकी ने अयोध्या मंदिर, अयोध्या जो अयोध्या में जो मंदिर था उसको तोड़कर क्या कर दिया, यहाँ पर मस्जिद का निर्माण कर दिया जिसका, जिसका नाम है बाबरी मस्जिद। गाइस जिसका नाम है बाबरी मस्जिद, इसका निर्माण कर दिया किसने, मीर बाकी ने। ठीक है गाइस, तो आपको याद रखना है मीर बाकी कौन था, बाबर का सेनापति था। तो गाइस फिर बाद में क्या हुआ कि जब ब्रिटिशर्स हमारे देश में आए उन्होंने क्या किया इस विवादित स्थल पर कि इस विवादित स्थल को दो भागों में बांट दिया और उसमें क्या किया कि एक साइड बनवा दिया क्या, मंदिर, एक साइड मंदिर बनवा दिया और दूसरी साइड क्या किया, मस्जिद बनवा दी। ठीक है गाइस, मस्जिद बनवा दी एक साइड और दूसरी साइड मंदिर बनवा दिया। ठीक है गाइस, तो फिर उसके बाद छः दिसंबर दो हज़ार, छः दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे में, छः दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे में गाइस ये डेट आपको याद रखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्यों? क्योंकि 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे में क्या हुआ, जो बाबरी मस्जिद थी उसको ढहा दिया गया। यानी कि जो बाबरी मस्जिद थी 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे में इसको क्या कर दिया गया, तोड़ दिया गया। और ठीक है गाइस, जो मीर बाकी द्वारा बनाई गई थी बाबरी मस्जिद, इसको क्या कर दिया गया, ढहा दिया गया, तोड़ दिया गया 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे में। ठीक है, इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद इसके बाद क्या हुआ कि 2010 में, 2010 में जो उत्तर प्रदेश की इलाहाबाद कोर्ट है उसने एक वर्डिक्ट दिया और इस वर्डिक्ट में क्या किया गया कि इस वर्डिक्ट में इस विवादित स्थल को तीन भागों में बांट दिया गया। इस विवादित स्थल को तीन भागों में बांट दिया गया। कौन कौन से वो भाग थे? एक तो राम मंदिर में, राम मंदिर के लिए इस, इस भूमि को आधा दिया, आधा दिया गया राम मंदिर के लिए, और दूसरे, दूसरे भाग में दिया गया किसको, निर्मोही अखाड़ा को। निर्मोही अखाड़े को यह स्थान दिया गया, यानी कि तीन भागों में बांटा गया था। तो दूसरा था निर्मोही अखाड़ा और तीसरा था सुन्नी वक्फ बोर्ड। सुन्नी वक्फ बोर्ड को दिया गया यह तीन भागों में विभाजित करके। ठीक है, सुन्नी वक्फ बोर्ड को यह दिया गया। तो गाइज जो सुन्नी होते, जो मुस्लिम होते हैं, मुस्लिम कम्युनिटी होती है, उसमें जो मुस्लिम्स होते हैं वो एक शिया होते हैं और एक होते हैं सुन्नी। तो सुन्नी वक्फ बोर्ड को यह दिया गया था। ठीक है गाइज, फिर बाद में क्या हुआ कि इस विवादित स्थल को जो सुप्रीम, जो हाई कोर्ट है इलाहाबाद का, उसने बांट दिया था तीन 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 में राम मंदिर और निर्मोह, निर्मोही अखाड़ा और सुन्नी वक्फ बोर्ड में बांट दिया गया था। लेकिन फिर 2011 में 2011 में हमारे सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि इस वर्डिक्ट को बैन कर दिया गया, इस इस वर्डिक्ट को कैंसिल कर दिया गया, बैन कर दिया गया। कब? 2011 में। किसने? सुप्रीम कोर्ट ने। तो आपको रखना है ये याद। और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपना निर्णय दिया, अपना निर्णय, अपना ऐतिहासिक फैसला दिया। किसने? सुप्रीम कोर्ट ने। कब? 9 नवंबर 2019 में। 9 नवंबर 2019 में यह वर्डिक्ट, यह फैसला दिया हमारी सुप्रीम कोर्ट ने। यह बहुत ही ऐतिहासिक फैसला था। तो गाइज ये आपको डेट याद रखनी है, 9 नवंबर, इसी के साथ 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे। ठीक है गाइस, ये कुछ डेट्स हैं जो आपको याद रखनी है क्योंकि यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो गाइस ऐतिहासिक फैसला दिया था पांच जजों की एक बेंच ने, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी, पांच जजों की एक बेंच थी। उसमें उसमें क्या कहा गया था गाइज, आपको सबसे पहले जान लेना है कि वो पांच जजों की जो बेंच थी उसमें कौन-कौन से जज शामिल थे। तो गाइज जैसे ही क्वेश्चन में मैंने आपको बता दिया है कि रंजन गोगोई जी जो थे, जो 2019 में हमारे क्या थे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे रंजन गोगोई जी, उनकी अध्यक्षता में पांच सदस्यीय एक बेंच बनाई गई, पीठ बनाई गई। तो सब इन सबका आपको याद रखना है नाम, रंजन गोगोई, रंजन गोगोई, जस्टिस रंजन गोगोई, और साथ ही कौन, चंद्रचूड़, जस्टिस, जस्टिस चंद्रचूड़, जस्टिस चंद्रचूड़, और साथ ही नंबर थर्ड, थर्ड नंबर पे थे बॉब, जस्टिस बॉबडे, जो कि हाल में क्या है, हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं जस्टिस बॉबडे। और फोर्थ, फोर्थ कौन थे गाइस, जस्टिस भूषण, जस्टिस भूषण। और जो फिफ्थ नंबर पे थे गाइस, जो आपको याद रखना है, अब्दुल नज़ीर, अब्दुल नज़ीर, जो कि एक मुस्लिम, ठीक है, जो कि एक मुस्लिम हमारे जस्टिस थे, जस्टिस अब्दुल नज़ीर। ठीक है गाइस, जो आपको याद रखना है। तो इन पांचों की बैठक, इन पांचों की पीठ के द्वारा यह निर्णय सुनाया गया। ठीक है गाइस, इस निर्णय में क्या कहा गया था जो आपको याद रखना है। उससे पहले, उससे पहले जो निर्णय था, उससे पहले बताने से पहले आपको याद रखना है कि जो, जो निर्णय था वो पाँच ज़ीरो से निर्णय आया था, यानी कि जो यह निर्णय था उसमें कोई किसी ने किसी, किसी भी जस्टिस ने इसका विरोध नहीं किया, यानी कि पाँच ज़ीरो से यह निर्णय आया था, यानी कि पांचों के पांचों जो जस्टिस थे उन सभी ने क्या किया, इस निर्णय को स्वीकार किया। ठीक गाइस, जो था राम मंदिर के पक्ष में जो निर्णय था उन सभी, इन सभी जस्टिस ने इसको स्वीकार किया। तो इस क्या कहा गया था इस निर्णय में जो आपको याद रखना है। तो गाइस इस निर्णय में तीन बातें कही गई थी। इस निर्णय में तीन बातें कही गई थी, वो क्या था कि जो निर्णय होते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय होते हैं, वो भावनाओं के आधार पर नहीं होते।
भावनाओं के आधार पर यह निर्णय नहीं होते हैं, बल्कि ऐतिहासिक पक्ष के आधार पर होते हैं, सबूतों के आधार पर होते हैं। ठीक है, इस ऐतिहासिक पक्ष के आधार पर होते हैं निर्णय। तो सुप्रीम कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय होते हैं वो भावनाओं के आधार पर नहीं होते, वो ऐतिहासिक पक्ष के आधार पर होते हैं। इसी के साथ दूसरी बात क्या कही गई गाइस कि जो जो सुप्रीम कोर्ट ने, जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 2010 में जो वर्डिक्ट दिया था, उसमें तीन भागों में बांट दिया गया था उस विवादित स्थल को। उसमें एक निर्मोही अखाड़ा था, तो निर्मोही अखाड़े को के दावे को किसने, सुप्रीम कोर्ट ने समाप्त कर दिया। निर्मोही अखाड़े के दावे को कर दिया समाप्त किसने, सुप्रीम कोर्ट ने। और इसी के साथ जो सारी विवादित भूमि थी, विवादित भूमि थी कितनी, 2.77 एकड़, 2.77 एकड़ जो भूमि थी वो सभी किसके नाम कर दी, राम मंदिर के, अयोध्या राम मंदिर के नाम कर दी। ठीक है, 2.77 एकड़ भूमि थी जो अयोध्या राम मंदिर के नाम कर दी। ठीक है गाइस, और इसी के साथ जो सुन्नी वक्फ बोर्ड था, निर्मोही अखाड़ा अखाड़ा को तो समाप्त ही कर दिया था उसका दावा, लेकिन जो सुन्नी वक्फ बोर्ड था उसके लिए क्या प्रोविज़न दिया कि पाँच एकड़ ज़मीन, पाँच एकड़ ज़मीन किसको दी गई, सुन्नी वक्फ बोर्ड के बोर्ड को दी गई। और कहा गया स्टेट गवर्नमेंट से कि आप, यानी कि यूपी जो, जो यूपी की जो गवर्नमेंट है उसको कहा गया कि आप सुन्नी वक्फ बोर्ड को पाँच एकड़ ज़मीन दोगे, किस लिए, मस्जिद बनाने के लिए। किससे कहा, स्टेट गवर्नमेंट से, यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार से कहा, और उत्तर प्रदेश सरकार ने ऐसा किया भी। ठीक है, सो पाँच एकड़ ज़मीन किसको दी गई, सुन्नी वक्फ बोर्ड को दी गई, जो कि आपको याद रखना है कितनी भूमि थी। और साथ ही इसी के साथ जो सुप्रीम कोर्ट ने एक ट्रस्ट की भी बात कही, ट्रस्ट की बात की गई किसके लिए, अयोध्या राम मंदिर बनाने के लिए ट्रस्ट की बात की, जिसमें जिसमें कहा गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि राम मंदिर राम मंदिर बनाने के लिए एक ट्रस्ट बनाया जाना है, जो कौन बनाएगी, सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी, केंद्र सरकार बनाएगी किस इस इस ट्रस्ट को। और यह जो ट्रस्ट था ये कब बनकर तैयार हो गया, फरवरी 2020 में यह ट्रस्ट बनकर तैयार हो गया। और जिसके हेड कौन होंगे, जिसके हेड होंगे प्रधानमंत्री। ठीक है गाइस, प्रधानमंत्री जिसके हेड होंगे, आपसे यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है गाइस, जो आपको याद रखना है। और गाइस अब इसी के चलते अब जो हमारा जो जो यह जो जो यह न्यूज़ खबरों में थी वो किस वजह से थी, क्योंकि आपको सबको पता है, हमने बहुत ही हर्षोल्लास के साथ इस डे को सेलिब्रेट किया गया है कि यानी कि कल के दिन पाँच अगस्त को, पाँच अगस्त का डेट आपको याद रखनी है गाइज। पाँच अगस्त दो नज़रिए से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि 2019 में पाँच अगस्त को क्या हुआ था, जम्मू कश्मीर को पूरी तरीके से, जम्मू कश्मीर और लद्दाख को क्या बना लिया गया, हमारी यूनियन टेरिटरी बना दिया गया था। ठीक है गाइस, तो आपको याद रखना है। और इसी के साथ इसी के साथ 2020 में 5 अगस्त 2020 में क्या हुआ है, राम मंदिर का भूमि पूजन हुआ है, यानी कि नींव रखी गई है राम मंदिर की। तो गाइस यह था इस पूरे सेशन, इस पूरे सेशन का एनालिसिस। आई होप आपको समझ आया होगा। Thanks for watching guys.